एक छतरी में आठ ताने हैं, छाता समझते हो? चलो मैं यहाँ बना देता हूँ। ये छाता है। और इसमें कह रहा है कि आठ ताने हैं, बगल में चित्र भी दिया हुआ है ऐसे। और कह रहा है छतरी को 45 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक सपाट वृत्त मानते हुए इनकी दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अच्छा 45 सेंटीमीटर अच्छा ठीक है। कह रहे इसमें आठ ताना है, ठीक है। फिर इसको सपाट वृत्त मानो, सपाट वृत्त मतलब ये छाता है ना, ऐसा करोगे तो हालाँकि घर के लोग बड़ी पीटेंगे, ठीक है। मैं बस समझाने के लिए एग्जाम्पल दे रहा हूँ। छाता ले लो, ये वाला, और ये जो नुकीला भाग है इसको बाहर करो, ठीक है, और छाता में से इसको निकाल लो और ऐसे उसको दबा करके वृत्त बना दो सपाट, तो छाता तो ख़राब हो जाएगा, हुँ? लेकिन जब बनाओगे तो ये कुछ ऐसा बनेगा, ऐसा बना दो, ठीक है, ऐसा बना दो। अब इसमें आठ ताने लगे हुए हैं तो ये आठ बराबर भागों में बढ़ जाएगा, यानी चार यहाँ पे आएँगे, कितने आएँगे बोलो? ये कुछ ऐसा आएगा, ये कुछ ऐसा आएगा, ठीक है। तो कह रहा है कि एरिया बताओ, किसका एरिया बताओ कह रहा है, इनकी दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल बताओ। क्रमागत ताना मतलब एक ताना ये, एक ताना ये, अंदर तार लगा रहता है ना छाता के अंदर, जब इसको सपाट ऊपर से दबाओगे समतल जमीन पे तो फैल जाएगा। तो ये जो, यानी कहने का मतलब इस त्रिज्यखंड का कहानी बताओ, ठीक है। तो पूरा क्षेत्रफल वृत्त का कितने भाग में बटा है? आठ भाग में, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो जो है क्या होगा, पूरे वृत्त का आठवां हिस्सा होगा दो तानों के बीच का क्षेत्रफल। बस कहानी खत्म। तो दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल, दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल निकालना है तो वन बाई एट कर लो पाई आर स्क्वायर, वो थीटा बाई थ्री सिक्सटी करके भी निकालोगे तो वही आएगा, ठीक है। पाई का मान कुछ नहीं कह रहा है तो बाईस बटा सात ले लो। रेडियस बोलो पैंतालीस कह रहा है, पढ़ के देखो, तो पैंतालीस गुने पैंतालीस कर लो, कटेगा नहीं कटेगा, हल करो फिर। हम्म? बाईस और ये हो जाएगा चार पच्चीस बीस और ये पच्चीस, आठ सत्ते छप्पन, ठीक है।
कितना आएगा? बाईस पच्चीस एक सौ दस, ज़ीरो, ग्यारह, बाईस दुना चौवालीस, ग्यारह, पचपन, पाँच, ज़ीरो तो पाँच और बाईस दुना चौवालीस, इतना बटा छप्पन। अगर सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर होगा और मीटर होगा तो मीटर स्क्वायर होगा। अट्ठाईस वैसे दे रहा है, कुछ कटने लायक था क्या जी? अच्छा हाँ यहाँ पे ये कटने वाला था, दो से कट जाता चार बार में और ये ग्यारह बार में कट जाता, ठीक है, कोई नहीं, आप करोगे तो इतना आ जाएगा वैसे, ठीक है, काट के देख लो, इसमें दे रहा है वैसे आंसर में बाईस दो सौ पचहत्तर, काट के देखो तो दो से दो दूना चार, दो दूना चार और यहाँ पे दो दूना चार, एक दो से दो चौदह, दो पच्चीस दस, सात हो गया और ये दो से अट्ठाईस बार में कट ही जाएगा, इतना सेंटीमीटर स्क्वायर कर लेना। <clears throat>